किसान भाइयों, आज इस फंगिसाइड के बारे में हम जो जानने वाले हैं, इसमें हम शीथ ब्लाइट, ब्लास्ट और इसके साथ साथ ये हल्दी रोग जो धान की फसल में होती है, इन तीनों रोगों को ख़त्म करने के लिए एक बहुत ही कारगर दवाई साबित हुई है। तो इसके लिए आज की इस video को आपको लास्ट तक ज़रूर देखना होगा। तो किसान, आज की इस video में हम Syngenta कंपनी की जो filia पाँच सौ पच्चीस SE नाम से जो फंगिसाइड आती है, उसके बारे में पूरी जानकारी आज के इस video में आपको देने वाले हैं। तो ये जो filia जो आती है Syngenta कंपनी की, तो उसकी टेक्निकल नाम क्या है या एक्टिव इंग्रेडिएंट्स क्या होती है, उसमें कौन सी टेक्निकल होती है, इसकी जो डोज़ क्या होती है, इसकी प्राइस क्या होती है, इसके साथ साथ इसकी रेन फास्टनेस क्या होती है, इसको हम कौन-कौन से क्रॉप में स्प्रे ले सकते हैं और कौन-कौन सी बीमारियों के लिए इसका स्प्रे ले सकते हैं। तो इसके लिए इस video को आपको लास्ट तक देखना होगा और चैनल में नए हो तो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन नीचे आ रहा होगा, उसे दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन करना होगा ताकि आने वाली हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। दोस्तों नमस्कार, जय श्री राम। मैं Aman kaushik फिर से एक नई video में आप सभी किसान भाइयों का यूट्यूब चैनल online kishan में स्वागत करता हूं। तो filia जो 525 SE जो आती है, उसकी टेक्निकल नाम की हम बात करें किसान भाइयों, तो इसमें दो टेक्निकल होती है, एक प्रोपिकोनाजोल और ट्राइसाइक्लाजोल। प्रोपिकोनाजोल जो होती है किसान भाइयों, वो दस दशमलव सात परसेंट होती है और ट्राइसाइक्लाजोल होती है वो चौंतीस दशमलव चार प्रतिशत एस सी फॉर्म में होती है। इसकी टेक्निकल नाम आप डिस्प्ले में देख सकते हैं। किसान भाइयों, इसकी अब मोड ऑफ एक्शन की अगर हम बात करें तो filia जो 525 आती है Syngenta कंपनी की, ये एक सिस्टेमिक फंगिसाइड होती है। ये पौधों के सिस्टम में पूरी तरह से घुल जाती है और फंगस को ये ख़त्म कर देती है। तो ये आ, इसका उपयोग हम क्यूरेटिव और प्रिवेंटिव तौर दोनों तौर पे हम कर सकते हैं। जब रोग लग चुकी हो फसल में और रोग नहीं लगी हो, या प्रिवेंटिव तौर पे हम इसका स्प्रे ले सकते हैं। कहते हैं ये धान की फसल में ये आ, शीथ ब्लाइट के लिए जो राइजोक्टोनिया सोलानी जो कॉजल ऑर्गेनिज्म होती है शीथ ब्लाइट की, उसको ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त दवाई है। आ, इसके अलावा ये ब्लास्ट को जो ट्राइसाइक्लाजोल होती है, ब्लास्ट को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त दवा साबित हुई है। किसान भाइयों, अब इसकी रेन फास्टनेस की अगर बात करें तो filia 525 जो आती है, इसकी रेन फास्टनेस बहुत ही एक्सीलेंट होती है। अगर इस इस दवाई का स्प्रे करने के एक घंटे बाद भी अगर आ, बारिश हो जाती है या दो घंटे बाद भी बारिश हो जाती है तो इसका जो इफ़ेक्टिव है वो इफ़ेक्ट जो है पौधों में बहुत अच्छे से फास्ट रूप से या एक्सीलेंट तौर पर इसकी रेन फास्टनेस हम कह सकते हैं। इसका स्प्रे लेने के एक घंटे या दो घंटे बाद अगर बारिश होती है तो दवा का जो असर है पूर्ण रूप से आपकी फसल में आपको देखने मिलेगी। इसको हम कोई भी इंसेक्टिसाइड के साथ हम मिलाकर इसका स्प्रे धान की फसल में शीथ ब्लाइट के लिए, blast के लिए व हल्दी रोग के लिए ले सकते हैं। इसका उपयोग हम कोई भी पीजीआर के साथ मिलाकर भी कर सकते हैं। जब भी इसका उपयोग करें तो किसी भी अच्छी कंपनी का स्प्रेडर का या चिपको का उपयोग ज़रूर करें, क्योंकि शीथ ब्लाइट का जो अटैक है वो धान की फसल में नीचे बॉटम की ओर होती है, तो उसके लिए जो दवाई का जो स्प्रे हम ऊपर ऊपर से करते हैं ताकि जो दवाई का स्प्रे है नीचे तक पूर्ण रूप से फैल कर चिपको के माध्यम से पहुंच सके, इसलिए आप उसमें एक अच्छी कंपनी का स्प्रेडर का उपयोग ज़रूर करें। किसान भाइयों, अगर इसकी डोज की हम बात करें फिला 525 SE की, तो आ, ये 200 से 250 एम एल पर एकड़ के हिसाब से इसका स्प्रे आप अपनी धान की फसल में शीथ ब्लाइट, blast व हल्दी रोग के लिए कर सकते हैं। जिन भी किसान भाइयों की जो अर्ली जो वैरायटी होती है आ, मिल्किंग स्टेज में आ गई है या इससे आने वाली है, उस स्टेज में अगर इसका उपयोग हम करते हैं तो ये शीथ ब्लाइट के लिए भी, blast के लिए और हल्दी रोग की जो समस्या आती है उसके लिए, इन तीनों रोग के निवारण के लिए इसका स्प्रे आप ले सकते हैं। इसकी वेटिंग पीरियड की बात करें तो इसको स्प्रे करने के बाद रिज़ल्ट टाइम हमको लगभग 15 से 20 दिन तक इसकी जो रिज़ल्ट है हमारी फसल में आ, रहती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये video आपको अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा तो और किसानों तक इस video को शेयर ज़रूर करें, ज़रूर करें। और चैनल में नया हो तो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन नीचे आ रहा होगा, उसे दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आने वाली हर एक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं फिर एक नए video में, तब तक के लिए जय श्री राम, वंदे मातरम।